दोस्तों, Coronavirus सभी के लिए कितना खतरनाक है ये बात तो बताने की ज़रूरत नहीं है, और ऐसे में हमारी गवर्नमेंट नए नए कदम उठा रही है। ऐसे में हमारी गवर्नमेंट ने कोरोना को कंट्रोल करने के लिए बहुत से अच्छे अच्छे कदम उठाए हैं। और ऐसे में दोस्तों एक नई ऐप को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है Aarogya setu. आज की वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे कि ये कैसे काम करता है और आप इस एप्लीकेशन के थ्रू कैसे बच सकते हैं कोरोना से, कैसे सेफ हो सकते हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपसे ना Like करने के लिए कहेंगे ना Comment करने के लिए कहेंगे, सिर्फ और सिर्फ हम आपको Share करने के लिए कहेंगे, क्योंकि सब तक इस एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए जिससे सारे लोग सेफ रहें। दोस्तों ये ऐप आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। साथ ही में मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिससे आप कोई और एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर लो। ऐप को आप एंड्रॉयड और एप्पल आईफोन दोनों में यूज़ कर सकते हैं। एप्लीकेशन की अच्छी बात यह है कि एप्लीकेशन आपको ग्यारह अलग अलग लैंग्वेज में मिल जाती हैं, जिनमें आप सेलेक्ट करके अपनी लैंग्वेज को यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेता हूँ, साथ ही मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा लिखा हुआ मिल जाता है, तो ये आपको सेफ होने के लिए बता रहे हैं, तो आप ये आराम से पढ़ लीजिएगा। ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट होने के लिए बता रखा है, तो ये सारी चीज़ आप इसको पढ़ लीजिएगा। साथ ही में अभी आपको रजिस्ट्रेशन now करना पड़ेगा और आपको अभी यहाँ पर एग्री करना पड़ेगा। आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद में यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि आपकी लोकेशन के हिसाब से एप्लीकेशन वर्क करता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप बाहर कुछ सामान लेने के लिए जा रहे हैं या किसी अपने काम के लिए जा रहे हैं तो आपके आसपास बहुत सारे लोग होते हैं, तो ये एप्लीकेशन आपको अलर्ट कर देगा कि आपके आसपास कितने लोग कोरोना वाले हैं, कितने लोग सेफ हैं। तो ये चीज़ का भी स्टेटस ये आपको देता रहेगा। चलिए हम एग्री करते हैं और एग्री करने के बाद आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए एक मोबाइल नंबर चाहिए होगा। चलिए मोबाइल नंबर को डाल देते हैं और मोबाइल नंबर जो आप डालोगे उसमें ओ टी पी जाएगा, तो ओ टी पी भी आपको इसमें डालना पड़ेगा। चलिए हम रजिस्ट्रेशन कर देते हैं और ओ टी पी डालने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको ऊपर थ्री ऑप्शंस मिलते हैं जिसमें मेल, फीमेल और अदर्स है। आपका जो जेंडर है आप उसको चॉइस कर लीजिएगा, मैंने मेल पे कर दिया है। साथ में आपको अपना नाम डालना पड़ेगा, मैं अपना नाम डाल रहा हूँ, आप अपना नाम डाल लीजिएगा। उसके बाद में आपको एज डालनी है। दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि आपको अपनी एकदम राइट इन्फॉर्मेशन डालनी है। चलिए हम अपनी एज डाल देते हैं इसमें, और एज डालने के बाद में सिंपली आपको इसमें डिसाइड करना है कि आपका क्या वर्क है, आप क्या काम करते हैं। तो चलिए अभी हम इसमें नॉन ऑफ एबव कर देते हैं, क्योंकि सिंपली अभी तो हम घर में ही रह रहे हैं। आपका पिछले का पिछला महीना है उसमें आपने ट्रैवल किया है कहीं नहीं किया है, तो हमने अभी नन पे ही नन पे था, वैसे हमने नन पे कर दिया है। अगर आपने कहीं ट्रैवल कराया तो आप उस पर कर दीजिएगा। चलिए अभी हम रेडी करने के बाद में और सबमिट करते हैं।
तो सबमिट होने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं you are safe, low risk of coronavirus. आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको पूरा ये दिख जाएगा। और यहाँ पर हमें हेल्पलाइन सेंटर भी मिलते हैं। आपको स्टेट वाइज यहाँ पर देख सकते हैं नंबर, सारे स्टेट के नंबर हैं, तो आप यहाँ से हेल्प कर सकते हैं। और साथ में ही आपको यहाँ पर सेल्फ असेसमेंट टेस्ट भी मिल जाता है, तो यहाँ पर आप इनसे बातचीत कर सकते हैं और अपना जेंडर, जैसे कि ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो जेंडर बता सकते हैं, एज लिख सकते हैं अपनी और नेक्स्ट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सेल्फ असिस्टेंस भी मिल जाता है। तो इस तरीके से आप यहाँ से बात भी कर सकते हैं और आपको और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाती है। जैसे कि अगर आपको Coronavirus के बारे में पढ़ना है तो लर्न मोर अबाउट कोरोना पे भी कर सकते हैं, covid nineteen पे कर सकते हैं। यहाँ पर हमें देख सकते हैं आप ये पोस्टर मिल चुके हैं कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, डू और do not. यहाँ पर बहुत सारा कुछ मिल चुका है, तो ये भी चीज़ आप देख सकते हैं। साथ ही में हमें सेफ्टी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं और देखिए यहाँ पर पी एम मोदी जी का भी ट्वीट है। तो गवर्नमेंट ने ये बहुत अच्छा काम करा है और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। सब इन्फॉर्मेशन डालने के बाद और ये सब देखने के बाद आपको एक स्टेटस मिल जाएगा कि आप कितना रिस्क है Coronavirus से इन्फेक्ट होने के लिए और कितना नहीं है। तो ये बहुत अच्छी बात है। साथ में जो मैंने लोकेशन वाली बताई है कि आप कहीं भी जाते हैं तो आपके आसपास जितने भी लोग आपको मिलते हैं, कितने कोरोना से ग्रस्त हैं कितने नहीं हैं, तो ये सारी चीज़ का स्टेटस आपको मिल जाता है, तो आप इसमें देख सक सकते हैं। वीडियो के एंड में एक बात करना चाहता हूँ, मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है। जैसे कि हमारे पूरे देश में लॉकडाउन लग रखा है, तो आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि लॉकडाउन का पालन करें, अपने घर में ही रहें और सेफ़ रहें, बहुत कम बाहर घर से निकलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें, खुद भी सेफ़ रहें, साथ में अपने दोस्तों को, फैमिली को, सभी मेंबर्स को सेफ़ रखें। Thank you दोस्तों।